Hello dear students, you are welcome. तो ये भारत के जो उद्योग है उससे जुड़ा हुआ part 2 है ये वीडियो। इसमें हम कुछ जो फैक्ट है इम्पोर्टेंट वो भी देखेंगे। इसके अलावा नवरत्न, महारत्न, मिनी रत्न कंपनियां और लास्ट में हम 30 मोस्ट जो एमसीक्यू है वो भी हम देखेंगे। ओके, तो बालको, हिंडाल्को, वेदांता, ये सब क्या है? वेदांता तो जर्मनी के सहयोग से बनी हुई है, तो एल्यूमिनियम कंपनियां है ये, एल्यूमिनियम। और एल्यूमिनियम का जो अयस्क है वो आपको पता होगा बॉक्साइट। उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? कानपुर को। ये वस्त्र उद्योग के हिसाब से है और वैसे जो मैनचेस्टर शहर है वो ब्रिटेन में है, आप जानते ही है। दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर, भारत का बोस्टन अहमदाबाद। याद रखने तीनों कंफ्यूज करेंगे ये। सूती वस्त्रों की राजधानी मुंबई। तो चारों फैक्ट आपको याद रखने हैं। राजधानी सूती वस्त्रों की राजधानी, तो राजधानी आए तो मुंबई। बोस्टन तो बॉस कौन है? बॉस है अहमद, अहमदाबाद बॉस, ठीक है। फिर उत्तर भारत कानपुर और दक्षिण भारत कोयम्बटूर तो काको, ठीक है, काको जी। काको जी क्या है? मैनचेस्टर, ठीक है। इस तरह से आप ट्रिक बिठा के याद करें। कपड़ा उद्योग जो है वो भारत का दूसरा बड़ा उद्योग है, यानी पहला बड़ा उद्योग जिसमें लोगों को रोजगार मिलता है बहुत ज़्यादा वो कृषि है, लगभग आधी आबादी रोजगार प्राप्त करती है। कृषि के बाद 2 नंबर पे जो है वो है कपड़ा उद्योग। सबसे प्राचीन उद्योग है ये। कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि भारत का प्राचीनतम उद्योग, संगठित उद्योग, तो ये कपड़ा उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग रहा है। तो कपड़ा उद्योग जो है वो सबसे प्राचीन और संगठित उद्योग है ये। वस्त्र उद्योग का जीडीपी में योगदान 4% है। भारत की बात चल रही है, ध्यान रहे। जूट उद्योग जो है उसको सोने का रेशा यानी गोल्डन फाइबर भी कहते हैं। जूट जो मुख्यतः पश्चिमी बंगाल, बांग्लादेश इस क्षेत्र में होता है। तो इसका पहला कारखाना 1855 में रिसरा, रिसरा कोलकाता में स्थापित हुआ था। जूट उत्पादन में भारत में पश्चिमी बंगाल है और विश्व में बांग्लादेश है। और जो सुंदरबन का डेल्टा है, गंगा नदी क्षेत्र वाला, वो क्षेत्र जो है जूट के लिए आदर्श क्षेत्र है। जूट से रेशे तैयार होते हैं, सूतली वगैरह। अंतर्राष्ट्रीय जूट संगठन उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित किया गया ढाका में। जी हाँ, बांग्लादेश की राजधानी है और मेरा जो गोत्र है वो भी यही है, तो ये तो संयोग है।
आगे, चित्तरंजन लोकोमोटिव वर्क्स 1950 में स्थापित हुआ, पश्चिमी बंगाल में है। रेल उपकरण, विद्युत इंजन, रेलगाड़ी के वो सब यहाँ तैयार होते हैं। चित्तरंजन लोकोमोटिव कहाँ? पश्चिमी बंगाल में। पेराम्बूर कहाँ पे, ये पूछे जाते हैं यहाँ से, ये जो तीन फैक्ट है इनमें से पूछे जाएंगे प्रश्न। पेराम्बूर चेन्नई में है, रेल के डिब्बे तैयार होते हैं। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ है? कपूरथला में है, पंजाब में है। ओके, रेशम उत्पादन की बात करें तो इसको सहतूती या मलबरी रेशम कहते हैं, जो कीड़ा होता है वो पाया जाता है जो बनाता है। तो लगभग 41% यानी सबसे ज़्यादा रेशम भारत में कर्नाटक, ठीक है, और विश्व में सबसे ज़्यादा चाइना, दो नंबर पे भारत आता है। अब औद्योगिक नीतियों की बात करें, पहली औद्योगिक नीति याद रखें देश आज़ादी के ठीक बाद 1948, 6 अप्रैल 1948। केंद्रीय उद्योग मंत्री उस समय थे भारत के पहले उद्योग मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी, तो उस समय जारी की गई। उसके बाद में छप्पन में, फिर तिहत्तर में, फिर सतहत्तर में और फिर अस्सी में, तो इस तरह से अलग अलग औद्योगिक नीतियाँ। इसके बाद ये पहली इंपॉर्टेंट है, उसके बाद में नई औद्योगिक नीति जो है वो इम्पोर्टेंट है। ये 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे, 91, याद रखें। एलपीजी याद होगा, एलपीजी का मतलब लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, यानी उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। सरकारी क्षेत्र हेतु आरक्षित कुछ स्थान है जैसे परमाणु ऊर्जा और रेल, इनमें निजी क्षेत्र नहीं आ सकता। बाकी लगभग सभी क्षेत्रों में निजी क्षेत्र जो है वो आ सकता है, उसको अनुमति दे दी गई थी। रक्षा संबंधी जो प्रोडक्ट है, उत्पादन है, हथियार वगैरह, और इनमें भी 49%, उनचास प्रतिशत तक एफडीआई यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है इसकी अनुमति दी गई थी, दे दी गई है। अब आता है नवरत्न महारत्न। नवरत्न ठंडा ठंडा कूल कूल, यानी यहाँ नवरत्न का मतलब है नौ बड़ी कंपनियां। तो उन्नीस सौ सत्तानवे में अवधारणा आई और केंद्रीय लोक उद्यम विभाग द्वारा ये जो है घोषित की जाती है। महारत्न कितनी है वर्तमान में, कमेंट करें, आगे उत्तर मिलेगा आपको उसका कितनी है। महारत्न जो है 2009 से ये अवधारणा आई है। इसमें शर्त है कि 5000 करोड़ का मुनाफा होना चाहिए, केवल एक साल नहीं, पिछले तीन वर्षों में एवरेज, मतलब तीनों वर्षों से कंटिन्यू रहा हो, लगभग 5000 करोड़ का मुनाफा, या सालाना जो टर्नओवर है वो है 25,000 करोड़ का। तो इतनी बड़ी अगर कोई कंपनी है तो उसे महारत्न जो है दर्जा दे सकते हैं। इससे थोड़ी कम है तो नवरत्न, इससे थोड़ी और कम है तो मिनी, मिनी रत्न।
तो नवरत्न जो है ये एक हज़ार करोड़, यानी अब नवरत्न कोई कंपनी है उसको नवरत्न का दर्जा दे दिया तो कंपनी को क्या फ़ायदा मिलेगा? तो कंपनी को ये फ़ायदा मिलेगा कि एक हज़ार करोड़ रुपए तक का जो निवेश करना है कंपनी को कोई नए प्रोजेक्ट में, तो उसके लिए उसको सरकार से अनुमति नहीं लेनी पड़ेगी, यानी बिना अनुमति के इसको ये अधिकार दे दिए जाते हैं विवेकीय कि एक हज़ार करोड़ तक का निवेश। महारत्न के लिए पाँच हज़ार करोड़ तक का, मिनी रत्न के लिए पाँच सौ करोड़ तक का, तो पाँच सौ, हज़ार, पाँच हज़ार, भाई आपको पता ही अपने तो यहाँ की बातें करोड़ों में चल रही है। तो मिनी रत्न, मिनी रत्न उन्नीस सौ सत्तानवे में, नवरत्न भी सत्तानवे में, ठीक है, महारत्न दो हज़ार नौ में, ठीक है। तो इसमें भी वही है पाँच सौ का जो खर्च निवेश, ठीक है। तो तीन प्रकार की श्रेणियां हैं, ध्यान में रखें। जिला उद्योग केंद्रों की स्थापना उन्नीस सौ सतहत्तर में की गई, इंपॉर्टेंट है ये। और उन्नीस सौ सतहत्तर की औद्योगिक नीति मुख्यतः है कुटीर उद्योगों पर केंद्रित थी। तो जिला उद्योग केंद्र, हम एक टेस्ट आपके लिए राजस्थान के उद्योगों का भी एक अलग से मैं आयोजित करूंगा आपके लिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। सिडबी क्या है? सिडबी एस यानी स्मॉल, तो स्मॉल नाम देखते हैं मतलब लघु, लघु उद्योग, small industry development bank of India. तो 1990 में स्थापित की गई थी भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक। मुख्यालय कहाँ है, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें अगर ये पता नहीं हो तो ज़्यादातर विद्यार्थी दिल्ली या मुंबई करेंगे, मगर यहाँ क्या है, लखनऊ। तो लघु उद्योगों का अगर लक अच्छा हो तो वो बड़े उद्योग भी बन सकते हैं, अगर सिडबी का साथ मिल जाए, सिडबी से लोन मिल जाए। लघु उद्योग किसे कहते हैं? लघु मतलब छोटा सा, नहीं नहीं छोटा नहीं है, देखो एक करोड़ रुपए तक का अगर निवेश है तो वो लघु उद्योग है, मगर सरकार की नज़र में ये छोटा ही आप ये माने। तो लघु उद्योग का मतलब क्या हो गया, एक करोड़ तक का इन्वेस्ट किया हुआ है। कुटीर उद्योग, अब कुटीर का अपन सोचते हैं कि कोई झोंपड़ी में चल रहा है, कुटिया में चल रहा है, तो वो छोटा मोटा कोई ऐसे होगा, नहीं, इसमें भी है, हाँ हालांकि वो भी कुटीर में है, मगर अधिकतम कितना, पच्चीस लाख तक, बहुत असीमा ये भी। तो पच्चीस लाख तक का इन्वेस्टमेंट का अगर कोई धंधा है तो वो कुटीर उद्योग में माना जाएगा। एमएसएमई, एमएसएमई ये नाम कई बार देखने को मिल रहा है। तो एमएसएमई का मतलब माइक्रो, एम यानी माइक्रो यानी सूक्ष्म, छोटे, बहुत छोटे उद्योग। एस स्मॉल, स्मॉल यानी लघु, ये इस तरह के लघु, और मीडियम ठीक ठाक ऐसे थोड़े और बड़े एंटरप्राइजेज। तो इनके जो है सरकार नीतियां बनाती है इनके लिए। मेक इन इंडिया, याद होगा आपको एक टाइगर शेर चलता है, शेर। तो make in India, made in India नहीं, मेक इन इंडिया मतलब इसमें यह कहा गया है कि विदेशी निवेश को प्रोत्साहन किया जाए और भारत में मैन्युफैक्चरिंग, भारत को एक मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना इसका मुख्य उद्देश्य है। कब? 2014, जैसे मोदी जी बने थे उसी साल, तो 25 सितंबर 2014, तो 14 आप याद रखें, प्रतीक है शेर।
आईसीआईसीआई स्थापना कब हुई? 1955 में। क्या आप फुल फॉर्म बता सकते हैं इसकी? अगर बता सकते हैं तो कमेंट कीजिए। और इससे पहले मैंने आपको कमेंट के लिए कहा था महारत्न, तो ये है 10 महारत्न। और आईसीआईसी की full form industrial credit and investment corporation of India, industrial credit and investment corporation of India. Bharat का रूर किसे कहते हैं? छोटा नागपुर को। यानी ये खनिजों वाला और इंडस्ट्री वाला क्षेत्र है छोटा नागपुर। और रूर का मतलब जर्मनी में एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ कोयला लोहा बहुत ज़्यादा है विश्व का, तो उसको रूर बोलते हैं। वैसे भारत में सबसे ज़्यादा लोहा कोयला वो क्षेत्र है छोटा नागपुर का पठार, झारखंड छत्तीसगढ़ ये वाला क्षेत्र। औद्योगिक संकुल यानी एक औद्योगिक क्षेत्र और औद्योगिक संकुल में थोड़ा फर्क है। औद्योगिक क्षेत्र में अलग अलग उद्योग होते हैं और खुले होते हैं, आपस में कोई संपर्क नहीं होता। औद्योगिक संकुल मतलब एक क्लस्टर, यानी जहां प्राय सभी उद्योग एक दूसरे से जुड़े होते हैं, व्यवस्थित तरीके से होते हैं। अब आता है महारत्न। महारत्न कितनी है? दस। दस बस महारत्न, ठीक है। पहले आठ थी, अब दस हो गई है। रिपोर्ट कब की है? दिसंबर 2019 तक की, कोरोना से थोड़ी सी पहले की, ठीक है, लेटेस्ट है। तो ये दस कंपनियां हैं। इसको आप ट्रिक भी है, O N G C S B I लिख के फिर दो और याद कर लेना, या फिर आप यानी ओ एन जी सी पहला पहला अक्षर ले लिया, O N G C S B I, फिर भी आप एक बार देख लो, N T P C national thermal power corporation, ये स्थापना वर्ष है, याद रखो तो ठीक है, नहीं कोई जरूरी नहीं, ये मुख्यालय है, नज़र डालो तो डाल लेना, थोड़ा स्पेशल का डालो, दिल्ली विल्ली का तो क्या है, जैसे ओ एन जी सी है तो देहरादून है, तो ये मान लो पूछा जा सकता है। कोल इंडिया तो O N G C, SAIL steel authority India limited, I O C Indian oil corporation, C I L coal India limited, BHEL Bharat heavy electronics limited, gas authority India limited GAIL, कई बार आपका ना गेल छुट्टी पीछो छुट्टो, मगर यहाँ गेल का मतलब अलग है। BPCL Bharat petroleum corporation limited, HPCL Hindustan petroleum corporation limited, PGCIL ये क्या पेट्रोलियम गैस इसे कुछ है। तो ये दस कंपनियां आप मुख्यतः ध्यान में रखें, संख्या दस। नवरत्न कितने हैं? चौदह, पहले सोलह थी, अब चौदह हो गए, दो कम हो गए, दो को इसमें, ये दो लेटेस्ट है, बाद की है, दो हजार सोलह के बाद की है ये। पहले आठ थी, फिर जो सत्रह तक आठ थी और फिर ये जो है दस हो गई है। मिनी रत्न है तिहत्तर, तो याद रखें दस चौदह तिहत्तर, दस और चौदह संख्या याद रख लेना। ज़्यादातर विद्यार्थी मान लो नवरत्न के सोचते हैं नौ होगी, तो नौ नहीं है, ठीक है। तो अब हो जाए कुछ क्वेश्चन, आर यू रेडी?
तो आपके सामने स्क्रीन पे कुछ प्रश्न है। भारत में निम्नलिखित उद्योगों में से किस उद्योग में सार्वजनिक क्षेत्र में सबसे अधिक पूंजी निवेश हुआ है? सार्वजनिक का मतलब सरकारी क्षेत्र में। तो यहाँ चार ऑप्शन आपके सामने हैं, क्या उत्तर होगा? आपको चार पाँच सेकंड मिलेंगे सोचने के लिए। बी उत्तर हो जाएगा लोह इस्पात उद्योग। नेक्स्ट, आधुनिक लोह इस्पात उद्योग का वास्तविक प्रारंभ किस स्थान पर प्रारंभ स्थापित कारखाने के साथ हुआ? याद आ रहा होगा आपको, कुल्टी। ये हम पढ़ चुके हैं, पहला कारखाना। ठीक है, तो इस तरह से नेक्स्ट, तट आधारित इस्पात संयंत्र कहाँ स्थित है? तट आधारित इस्पात संयंत्र यानी कि मतलब जो तटीय क्षेत्र में है। ठीक है, तो यहाँ क्या उत्तर हो जाएगा? विशाखापट्टनम। नेक्स्ट, दुर्गापुरा लोह इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया? तो मैंने पिछले वीडियो में, पिछला वीडियो आपने नहीं देखा तो आप playlist से देखें, यहाँ डिस्क्रिप्शन में लिंक से देखें, या ऊपर आई बटन या वीडियो के लास्ट में भी आपको मिल जाएगा। तो दुर्गापुरा याद आया आपको किसके सहयोग से? दूब, दूब याद है ना, ट्रिक दूब लगाते हैं घरों में, ब्रिटेन। ठीक है, कौन सी योजना? द्वितीय, भिंडूरा याद होगा आपको। राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी कब? आ, मतलब किसके सहयोग से? तो राज, ठीक है, ऊ, ऊ है ना बीच में, तो उड़ीसा। ठीक है, दूसरी योजना भिंडूरा, तो जर्मनी राज, मतलब जर्मनी के सहयोग से राज, जय जय जर्मनी। भिलाई संयंत्र किसकी मदद से स्थापित किया गया? भिंडूरा, दूसरी योजना में। और भिलाई, भिलाई का जमाना नहीं है, तो छत्तीस का आंकड़ा तो कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ में। तो कौन से देश के? भीरू, रूस, रूस के सहायता से स्थापित लोह संयंत्र, तो ये वही बात आ गई। इनमें से ये सभी भिलाई विशाखापट्टनम, ठीक है, ध्यान में रखें। भिलाई, दुर्गापुरा, राउरकेला किस पंचवर्षीय योजना? देखो दोस्तों, इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और पूछे गए हैं, ये आप देख सकते हैं। तो बताएं, देखें क्या उत्तर होगा। दूसरी योजना, दूसरी योजना में उद्योगों पर बल दिया गया था। ठीक है, भिंडूरा, ये ट्रिक आप याद रखना। बोकारो तीसरी योजना में है। भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड शेल, जो कि एक महारत्न कंपनी है, स्थापना कब की गई थी? अभी हमने देखा, अभी अभी पिछले जो पेज में हमने बताइए, देखें कुछ याद आ रहा है क्या आपको? तो उत्तर हो जाएगा सी, उन्नीस सौ चौहत्तर। कोयले की स्थानीय आपूर्ति उपलब्ध नहीं है। एक मैं मित्रों आपसे और बात करना चाहूँगा कि आपके कमेंट्स आते हैं और हर वीडियो में आते हैं, आप कुछ पूछना चाहते हैं, मैं उत्तर दे नहीं पाता क्योंकि कमेंट कई बार नीचे चला जाता है, कई बार पढ़ नहीं पाते। तो हर संडे प्रातः दस बजे लाइव आऊँगा और अपन आधे घंटा आपके जो कमेंट्स हैं आप मुझे पूछ लेना, कोई बात है वो आप पूछ लेना। संडे को कोशिश करेंगे सप्ताह में दो बार, तो इस संडे परसों दस बजे मैं लाइव आ रहा हूँ, तो आप जो है ज़रूर जो अपन वार्तालाप करेंगे, ठीक है, आपके कमेंट्स के जवाब देंगे। तो सेल की स्थापना हो गया, कोयले की स्थानीय आपूर्ति उपलब्ध नहीं है, तो यहाँ आंसर हो जाएगा B, V I S L Bhadravati को, ठीक है, यानी बाकी सबको कोयला मिलता है, इसको नहीं मिलता, कोई खास बात नहीं, चलो ये पर्सनल सवाल टाइप का हो गया ये। भारत में इस्पात कारखानों का कौन सा समूह स्वतंत्रता के पश्चात बनाए गए थे? यानी आज़ादी के बाद बनाए गए इस्पात कारखाने। सी, भिलाई, दुर्गापुरा, राउरकेला, याद है भिंडूरा, बस वही जमशेदपुर पहले का है, कुल्टी पहले का है। भारत में क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, भारत में प्रथम कपास सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना किस शहर में की गई? तो कोलकाता। भारत का कौन सा उद्योग बड़ी संख्या में कार्यकर्ता नियुक्त करता है? वस्त्र उद्योग। कृषि के बाद में यही है, आपको पता है। विभाजन के कारण कौन सा उद्योग बुरी तरह प्रभावित हुआ? यानी बहुत सारी चीजें उधर चली गई पड़ोस में, तो जूट और रुई उद्योग। देश में जूट के बांग्लादेश में चले गए थे ना। देश में आधुनिक तकनीक पर आधारित ऊनी कपड़े का प्रथम कारखाना कानपुर में लाल इमली के नाम से स्थापित किया गया। इसकी स्थापना कब हुई? तो याद रखें, ऊनी कपड़े का कारखाना कहाँ? कानपुर में लाल इमली, यानी ऊन है ना, ऊन इमली के जैसी लाल, तो ये क्या उत्तर हो जाएगा? अठारह सौ छिहत्तर। पंजाब में कौन सा स्थान होजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? होजरी ये कपड़ा, तो लुधियाना, याद ना, लुधियाना से लाते हैं कि लुधियाना से लाए हैं। नेक्स्ट, ये इनको सुमेलित करो भाई, आईएएस परीक्षा में आया हुआ क्वेश्चन है, कोई छोटा मोटा नहीं है। तो क्या उत्तर हो जाएगा? पूर्व का बोस्टन, मैंने कहा था ना याद कर लेना, उत्तर भारत का मैनचेस्टर, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर, सूती वस्त्रों की राजधानी, ये लो राजधानी मुंबई, ठीक है। पूर्व का बोस्टन, बॉस्कॉन अहमदाबाद, उत्तर भारत का मैनचेस्टर तो काको याद है ना, कानपुर, और दक्षिण भारत का कोयम्बटूर। बस मिला लेना आराम से, इसमें उत्तर हो जाएगा इसका ये ए, दो चार तीन एक। ओके, बढ़िया ना क्वेश्चन, ठीक है। देश में रेशम उद्योग का सर्वाधिक स्थानीयकरण किस राज्य में हुआ है? यानी रेशम उद्योग, रेशम उद्योग मैंने बताया था लगभग कितने परसेंटेज था उसमें, तो कर्नाटक, सहतूत वाली वो। भारत में सीमेंट उत्पादन में अग्रणी राज्य है, सीमेंट में नंबर वन, नंबर वन है हम राजस्थान, इन राजस्थान वाले है ना। निम्न में से कौन वन आधारित उद्योग नहीं है? सीमेंट, यहाँ ला है नहीं, लाख पड़े, लाख खेल कागज, तो ये तो है ही सीमेंट नहीं है, सबको पता है इसमें कोई। कटनी में स्थित है, क्या है कटनी में स्थित?
तो यहाँ क्या उत्तर होगा बताइए? सीमेंट कारखाना है। निम्न में से कौन सीमेंट कारखाना हरियाणा राज्य में स्थित है? हरियाणा वाला। तो हरियाणा में कौन सो कारखाना है? तो उत्तर हो जाएगा डालमिया दादरी। ताऊ ये अच्छा है के सीमेंट उद्योग की स्थापना के लिए इनमें से किसकी उपस्थिति अधिक प्रभावी होती है? सीमेंट के लिए क्या चाहिए? चाहिए कोयला और जिप्सम। ठीक है, वैसे तो पैसे चाहिए अभी सबसे पहले। ठीक है, सीमेंट उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो चीन का तो आपको पता ही है, तो एक नंबर पे चीन है, दो नंबर पे अपन है। भारत में प्रथम सीमेंट संयंत्र 1904 में कहाँ स्थापित किया गया? तो बताइए देखें आप। तो उत्तर हो जाएगा चेन्नई। भारत में प्रथम उर्वरक खाद, खाद डाल देना पौधों में, 1906 में कहाँ स्थापित किया गया? रानीपेट। ठीक है, भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत, सार्वजनिक का मतलब है सरकारी, यानी अंग्रेजी में कहते हैं पब्लिक सेक्टर के अंतर्गत सर्वप्रथम उर्वरक संयंत्र स्थापित किया गया। कौन सा खाद वाला कारखाना लगाया गया सबसे पहले? तो यहाँ उत्तर हो जाएगा सिंदरी। याद रखें, सिंदरी में कारखाना है खाद का, उर्वरक उद्योग। भारत में कागज उद्योग का प्रथम सफल कारखाना कहाँ लगाया गया? तो उत्तर हो जाएगा लखनऊ। आपको याद होगा कल वाले वीडियो में हमने पढ़ा था, श्री रामपुर में लगाया, वो असफल रहा, फिर लखनऊ वाला में लक बढ़िया था। ठीक है, लखनऊ में अभी हमने एक चीज और भी पढ़ी थी कि वहाँ उसका मुख्यालय है। किसका मुख्यालय है, कौन से बैंक का? S I D B I, SIDBI. Bharat में अधिकांश कागज कारखाने पश्चिमी बंगाल राज्य में स्थित होने का कारण है। क्या कारण है बताओ देखें, आपको क्या लगता है क्या कारण है? तो यहाँ उत्तर हो जाएगा उपयुक्त सभी। ये लगे ना आपको, कच्चे माल है वहाँ, कोलकाता की विशाल जनसंख्या, रानीगंज झारिया से शक्ति के साधन के रूप में कोयला, नेपानगर में स्थित सबसे महत्वपूर्ण उद्योग क्या है? तो यहाँ उतर जाएगा अखबारी कागज। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन कमेंट में जवाब चाहूंगा, क्वेश्चन नंबर 31 जो आपके लिए है, नोट छापने का जो है सरकारी कारखाना वो कहाँ पे है? 5 अक्षरों का उत्तर होगा इसमें, मध्य प्रदेश में है नोट छापने का कारखाना। तो वीडियो अच्छा लगा तो आपको क्या करना आप समझ गए होंगे। ओके, थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में।